नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। तो खबरों की ओर रुख करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक अवश्य करें। डीएलएड व बीएड अभ्यर्थियों की संयुक्त मेधा सूची बनेगी। पहली से पांचवी कक्षा के शिक्षक अभ्यर्थियों की मेधा सूची में डीएलएड और बीएड योग्यताधारियों को एक साथ सम्मिलित कर मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। इसे सभी संबंधित नियोजन इकाई 28 नवंबर तक एनआईसी की वेबसाइट पर अपलोड करेंगे। 5 दिसंबर तक मेधा सूची पर ऑनलाइन आपत्ति ली जाएगी और आपत्तियों का निराकरण कर 9 दिसंबर तक अंतिम रूप से मेधा सूची एनआईसी की वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को Patna हाईकोर्ट के आदेश के अनुरूप उक्त प्रक्रिया को पूरा करने का निर्देश दिया है। निदेशक ने कहा है कि उपरोक्त प्रक्रिया को समय पर पूर्ण नहीं करने वाली नियोजन इकाइयों के अध्यक्ष और सचिव के विरुद्ध अनुशासनिक कार्रवाई की अनुशंसा डीईओ सक्षम प्राधिकार से करेंगे। साथ ही इसकी जानकारी विभाग को भी देंगे। उन्होंने यह भी कहा कि किसी कारण से कक्षा छः से आठ के अभ्यर्थियों की मेधा सूची प्रकाशित नहीं की गई तो अंतिम रूप से इसे 25 नवंबर तक एनआईसी की वेबसाइट पर अपलोड कर दें। कौन बनेगा मुख्यमंत्री? बिहार में नई सरकार के गठन को लेकर NDA की अहम बैठक। बिहार में नई सरकार के गठन को लेकर बिहार में NDA के चारों घटक दल JDU, भाजपा, हम और वीआईपी के विधानमंडल की दल की बैठक आज यानी 15 नवंबर को होगी, जिसमें नेता का चयन होगा। शुक्रवार को राजधानी Patna में एक अन्य मार्ग स्थित चारों दलों की बैठक के बाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने खुद NDA की इस बैठक की जानकारी मीडिया को दी। नीतीश ने बताया कि पंद्रह नवंबर को दोपहर साढ़े बारह बजे NDA के चारों दलों के विधानमंडल दल की संयुक्त बैठक होगी। इसमें NDA विधानसभा मंडल दल के नेता का चुनाव होगा। साथ ही सरकार गठन को लेकर सारे निर्णय इसी बैठक में लिए जाएंगे। रविवार को NDA विधायक दल की संयुक्त बैठक के पूर्व चारों घटक दल JDU, भाजपा, हम और वीआईपी के विधायक दलों की अपनी अपनी बैठकें होंगी। इस बैठक में ये दल NDA के चुने जाने वाले नेता के नाम पर चर्चा करेंगे। साथ ही उनके नेतृत्व में सरकार गठन के लिए राज्यपाल को सौंपा जाने वाला पत्र भी तैयार करेंगे। राजनाथ सिंह की मौजूदगी में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के नामों पर लगेगी मुहर, जानिए क्या है संकेत। बिहार में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की जीत के बाद सरकार गठन को लेकर हलचल तेज है। रविवार यानी आज Patna में NDA विधानसभा मंडल दल की बैठक होगी, जिसमें मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के नामों पर मुहर लगेगी। सूत्रों के मुताबिक इस बैठक में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मौजूद रहेंगे। केंद्र सरकार में राजनाथ के इस बैठक में रहने को लेकर अटकलों का दौर चल रहा है। माना जा रहा है कि बैठक में कुछ अहम फैसले हो सकते हैं। चर्चा यह भी है कि इस बार बीजेपी उप मुख्यमंत्री के तौर पर नया चेहरा ला सकती है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के NDA विधानमंडल दल की बैठक में मौजूदगी की खबर से अटकलों का बाजार गर्म है। राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि राजनाथ सिंह बीजेपी के तो ताकतवर नेता हैं ही, JDU में भी उनकी अच्छी स्वीकार्यता है। Nitish Kumar के साथ उनके काफी अच्छे संबंध हैं। जिस तरह का जनादेश इस बार बिहार में आया है, उससे राजनीति में काफी हलचल पैदा हो गई है। ऐसे में राजनाथ ही वह व्यक्ति हैं जो सबको साथ लेकर सभी फैसले सर्वसम्मति से करा सकते हैं। शहर के चार छठ घाट होंगे सैनिटाइज, तैनात रहेगी मेडिकल टीम। लोकास्था के महापर्व छठ में श्रद्धालुओं को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए स्वास्थ्य विभाग शहरी क्षेत्र के चार घाटों को पूरी तरह सैनिटाइज करेगा। घाट पर आने वाले व्यक्तियों व श्रद्धालुओं को भी सैनिटाइज करने की व्यवस्था की जाएगी। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराने के लिए भी जागरूक किया जाएगा। इसको लेकर शुक्रवार को civil surgeon doctor Shailesh Prasad Singh ने दिशा निर्देश जारी किया है। उन्होंने सभी पीएचसी प्रभारियों और सदर अस्पताल के उपाधीक्षक को अलर्ट किया है। कहा है कि छठ के मौके पर बड़ी संख्या में दूसरे प्रदेश से लोग अपने घर आए हैं, वह छठ घाट पर जाएंगे। ऐसे में घाटों पर श्रद्धालुओं को संक्रमण से बचाने के लिए मुस्तैदी के साथ व्यवस्था करनी है। उन्होंने शहर के सीढ़ी घाट, अखाड़ा घाट, सिकंदरपुर घाट और चंदवारा घाट को पूरी तरह सैनिटाइज करने के लिए ब्रह्मपुत्र और बालूघाट शहरी पीएचसी के प्रभारियों को निर्देशित किया है। दिल्ली में महामंथन के बाद Patna पहुंचे सुशील कुमार मोदी, नई सरकार के गठन और संभावित मंत्रियों के नाम पर हुई चर्चा। डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी शनिवार की सुबह दिल्ली से Patna लौटे। भाजपा नेता को शुक्रवार की शाम दिल्ली बुलाया गया था। बिहार में नई सरकार के गठन और संभावित मंत्रियों के नाम पर चर्चा के लिए सुशील मोदी को दिल्ली तलब किया गया था। सूत्रों के मुताबिक भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह और बिहार के प्रभारी भूपेंद्र यादव के साथ सुशील मोदी की बातचीत हुई है। भाजपा के नवनिर्वाचित विधायकों की बैठक 15 नवंबर यानी आज होगी। इसमें विधायक दल के नेता का चयन होगा, साथ ही नई सरकार को लेकर बातचीत हो सकती है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी इस बैठक में शामिल हो सकते हैं। भाजपा के विधान पार्षद भी बैठक में मौजूद रहेंगे। विधायक दल की बैठक के बाद दोपहर साढ़े बारह बजे के करीब NDA की बैठक होने वाली है। दिवाली के दिन भी बिकते रहे पटाखे, होती रही आतिशबाजी। Patna के हर मोहल्ले में चलता रहा कारोबार। एनजीटी के आदेश का पालन नहीं करा पाया प्रशासन, दुकानों का आधा माल खपने के बाद जारी हुआ डीएम का आदेश। दिवाली का धमाका हर सांस पर भारी पड़ेगा। Patna के विषैले हवा में घुलने वाली पटाखों का धुआं लोगों की सेहत पर हमला करेगा। एनजीटी ने Patna सहित देश के 122 शहरों में Patna पटाखों पर प्रतिबंध लगाया था। इसके पीछे बड़ा कारण संबंधित क्षेत्रों की हवा का विषैला पाया जाना था। इस आदेश के बाद भी Patna में ना पटाखों के कारोबार और ना ही आतिशबाजी पर अंकुश लगी। दिवाली के दिन शनिवार के शाम होते ही आतिशबाजी शुरू हो गई, जो कि रात तक चलती रही। Patna के गली मोहल्ले से लेकर मुख्य बाजार तक जब पटाखों की दुकान सज गई, तब प्रशासन को एनजीटी के आदेश की याद आई। गुरुवार की सुबह से ही Patna में पटाखों की दुकान सज गई थी। शुक्रवार को ही अधिकतर लोगों ने पटाखा खरीद लिया था। जब दुकानों का आधा से अधिक पटाखा खप गया, तब डीएम का आदेश जारी हुआ।
2015 में JDU और बीजेपी जहां एक दूसरे से भिड़े थे, वहां इस बार मिलकर सत्तावन प्रतिशत सीटें जीती। वर्ष 2015 में बिहार विधानसभा चुनाव में जिन सीटों पर JDU और भाजपा आपस में भिड़े थे, उनमें सत्तावन फीसदी सीटों पर इस बार दोनों ने मिलकर कब्जा किया है। पिछली बार ये दोनों पार्टियां एक दूसरे के खिलाफ चुनाव में मैदान में उतरे थी। इस बार दोनों साथ मिलकर चुनाव लड़े हैं। पिछले चुनाव में उनचास सीटों पर JDU और भाजपा के उम्मीदवार आपस में टकराए थे और एक दूसरे को मात दिया था। दूसरी तरफ इस बार दोनों NDA के अंग थे। पिछले चुनाव में JDU महागठबंधन का हिस्सा था। इस बार दोनों साथ मिलकर लड़े तो उनचास में से अट्ठाईस सीटों पर JDU और भाजपा ने जीत दर्ज की। इन अट्ठाईस में से JDU पंद्रह और तेरह भाजपा ने जीती। वहीं शेष इक्कीस सीटें महागठबंधन की झोली में गई। इन इक्कीस में राजद को बारह, कांग्रेस को तीन, माले को चार और बसपा को और एआईएमआईएम को एक एक सीटें मिली हैं। झोला लेकर चलते हैं विधायक महबूब आलम, चार बार जीते लेकिन आज तक पक्का मकान नहीं बनवाया। बिहार चुनाव में इस बार भी धन बल और बाहुबल का दबदबा रहा, लेकिन एक विधायक ऐसे भी हैं जिनकी सादगी हर किसी को हैरान कर देगी। बिहार चुनाव में सबसे ज्यादा वोट के अंतर से जीतने वाले विधायक महबूब आलम के पास आज भी खुद का पक्का मकान नहीं है। कई बार पैदल ही वह सड़क पर सफर करते नजर आते हैं। इस बार बिहार विधानसभा चुनाव जीतकर आए विधायकों में इक्यासी फीसदी करोड़पति हैं, लेकिन katihar जिले के बलरामपुर विधानसभा से चौथी बार विधायक बनने वाले महबूब आलम के पास अपना पक्का मकान तक नहीं है। महबूब आलम अपने इलाके में काफ़ी चर्चित शख्सियत हैं। दो साल पहले विधायक महबूब आलम की एक तस्वीर सोशल मीडिया से तेजी से वायरल हुई थी। उस तस्वीर में विधायक की सादगी देखकर लोग हैरान थे और उनकी काफ़ी तारीफ कर रहे थे। तस्वीर में महबूब आलम अपने बच्चे को कंधे पर बिठाकर पत्नी के साथ पैदल ही अपने आवास पर जाते दिखे। उनकी पत्नी झोला लेकर चल रही थी और साथ में उनका गार्ड भी पैदल चल रहा था। इस तस्वीर के बारे में बताया जाता है कि यह तस्वीर तब की है जब Patna के गांधी मैदान में कम्युनिस्ट पार्टी ने एक सभा आयोजित की थी, जिसमें विधायक महबूब आलम अपने परिवार के साथ ट्रेन से Patna पहुंचे थे। जैसे ही प्लेटफॉर्म पर ट्रेन रुकी, विधायक जी डिब्बे से बाहर निकले और आम आदमी की तरह बच्चे को कंधे पर बिठाकर पैदल ही अपने आवास की ओर चल दिए। बीजेपी का आरजेडी पर निशाना, जाति की राजनीति से ऊपर उठ चुका है बिहार। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सांसद डॉक्टर संजय जायसवाल ने कहा कि बिहार चुनाव परिणाम ने एक बार फिर यह साबित कर दिया कि जात पात की राजनीति के दिन अब लद चुके हैं। इस चुनाव में लगभग सभी दलों का एजेंडा विकास के इर्द गिर्द घूमता रहा। वास्तव में हमारी सबसे बड़ी जीत यही है। अफवाह, झूठ और फरेब की राजनीति करने वालों ने कम कोशिश नहीं की, लेकिन बिहार की जनता डिगी नहीं, किसी तरह के प्रपंच में नहीं पड़ी और प्रधानमंत्री मोदी व मुख्यमंत्री Nitish Kumar में फिर से विश्वास जताया।
अब बात करते हैं अंतिम खबर की। भारत नेपाल सीमा से लेकर गंगा घाट तक दीप पर्व का धूम, दियों की रोशनी से जगमगाया बिहार। दिवाली का पर्व पूरे बिहार में धूमधाम से मनाया गया। लोगों ने दिए, मोमबत्ती और रंगीन बल्ब जलाकर अपने घरों और व्यावसायिक प्रतिष्ठानों को जगमग कर दिया। राजधानी Patna सहित राज्य के सुदूर गांव तक रोशन किए गए। Patna में गंगा घाट से लेकर रक्सौल में भारत नेपाल सीमा, कोसी से गोपालगंज और kaimur से kishanganj तक हर तरफ दियों की रोशनी से पूरा आसमान जगमगा उठा। तो इसी तरह बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और जुड़े रहें हमारे साथ। धन्यवाद।